Dear students, welcome to my YouTube channel. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के drawing में मैं आपको बताऊंगा steeldrawing में कंपाउंड fink truss की drawing, कंपाउंड fink truss या कंपाउंड फिंक कैंची की drawing. इससे पहले मैंने आपको एक steel roof truss बताया है, जो वो भी fink truss ही है, लेकिन वो सिंपल fink truss है, जिसको मैंने आपको पहले ही बता दिया है। आपको आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। पहला ही वीडियो आपका है steel roof truss के नाम से, जो सिंपल fink roof truss है। ये हमारा है कंपाउंड fink truss, या इसको कंपाउंड fink roof truss भी आप बोल सकते हैं। मैं आज आपको इसकी drawing बताऊंगा। तो ये कंपाउंड fink roof truss क्या होता है या कंपाउंड fink truss क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बता दूं। तो जो कंपाउंड fink truss होता है, इसका जो स्पैन होता है, जो विस्तृति या जो पार्ट होती है, वो कितनी होती है, वो 10 मीटर से 15 मीटर के बीच लिया जाता है। कहने का मतलब 10 मीटर से जब अधिक स्पैन होता है तो उस fink truss को हम लोग कंपाउंड fink truss के नाम से जानते हैं। और अगर 10 मीटर से कम स्पैन है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको सिंपल fink truss के नाम से जानते हैं। तो हमने 15 मीटर इसका स्पैन लिया है, जिसका क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। उसमें 15 मीटर स्पैन हमने लिया है। दीवार की मोटाई हमने 400 एम एम लिया है। मेन टाई बीम जो मुख्य तान धरन होती है उसको हमने 80 into six into sixty into six M M लिया है। राइज जो लिया है हमने वो one by five to one by six span का लिया है। जो हमारा स्पैन है उसका एक बट्टे पाँच से एक बट्टे छः लिया है। तो 15 का पांचवा भाग 3 मीटर हमारा राइज हो गया। उसके बाद प्रिंसिपल राफ्टर या कॉमन राफ्टर दोनों हमारा सेम ही होगा, पचहत्तर इंटू साठ इंटू छः एम एम का हमने ये लिया है। उसके बाद जो स्ट्रट लिया है हमने वो स्ट्रट पचास इंटू पचास इंटू छः एम एम का लिया है। रिवेट फोर्टीन एम एम डायमीटर और गजट प्लेट सिक्स एम एम मोटाई का होगा। बियरिंग जो होगी वो दो सौ एम एम ली जाएगी। तो ये आपके डेटा रहे। स्केल हम लोग वन रेशियो थर्टी का लेंगे। तो आइए फटाफट drawing को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। और यदि किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। तो आइए चलते हैं, फटाफट मैं स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहले हम लोग स्पैन खींच लेंगे जो 15 मीटर है। तो 15 मीटर को जब स्केल पर चेंज करेंगे, क्योंकि हमारा जो स्केल है वो कितने का है, तो स्केल हमारा 30 का है, तो इसको हम लोग चेंज करेंगे, 30 के स्केल पर चेंज करेंगे। तो आइए ये जो हमारा पंद्रह मीटर है, पंद्रह मीटर है, इसको सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम लोग सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब इसको सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह सौ सेंटीमीटर। और इसको थर्टी का स्केल है तो थर्टी से डिवाइड कर देंगे तो ये पचास सेंटीमीटर आ गया। अब पचास सेंटीमीटर पूरा स्पैन आ गया। लेकिन दोस्तों हम लोग आधे में ही बनाएँगे, मीन्स आधी drawing steel roof truss की हम लोग बनाएँगे और आधी हम लोग क्या होगी, सेम वैसे ही बनेगी। जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है, इसमें इसमें इन्होंने आधा बनाया है या आधा दिखाया है, आपकी बुक में दिया गया है, तो आधा ही हम लोग भी बनाएँगे, आधा भी सेम ही बनता है। तो आप भी ऐसे ही बनाएँगे। अगर एग्जाम में आ जाए क्वेश्चन में तो आप एक साइड का पूरा बना देंगे, दूसरा साइड आप ऐसे ही कट करके दिखा देंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएँगे। तो आइए चलते हैं, इसको हम लोग फटाफट स्टार्ट करते हैं। और चैनल पर जो लोग भी नए हों चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए चलते हैं और इसको हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो स्पैन है मैंने दिखाया कि पचास आ गया, तो पचास का चूंकि आधा ही हमें बनाना है तो इसको दो से डिवाइड कर देंगे तो इसका आधा आ जाएगा पच्चीस। तो हम लोग पच्चीस सेंटीमीटर की एक लाइन क्या कर लेंगे, फटाफट खींच लेंगे। तो आइए खींच लेते हैं। यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे, पच्चीस सेंटीमीटर की एक लाइन खींच लेंगे। ये इस प्रकार से हमने पच्चीस सेंटीमीटर की एक लाइन खींच ली है। उसके बाद क्या करेंगे, इससे थोड़ा सा अधिक भी बढ़ा सकते हैं आगे तक, अभी मैं बताऊंगा उसको। उसके बाद यहाँ से वाल खींच लेंगे, जो हमारी वाल है। ये वाल की थिकनेस कितनी है, चार सौ एम एम है। चार सौ एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे तो चार सौ डिवाइड कर देंगे थर्टी से, तो ये आपका आ गया तेरह एम एम। तेरह दशमलव तीन एम एम आ रहा है, तो लगभग हम लोग चौदह एम एम इसको मान लेंगे। कितना मान लेंगे, लगभग चौदह एम एम मान लेंगे। और चौदह एम एम मान के इसको क्या कर देंगे, खींच देंगे। तो आइए खींच देते हैं ये इस तरीके से। यहाँ पे इसको क्या कर देंगे, कंटिन्यूअस कर देंगे, क्योंकि दीवार के बारे में हमें नहीं पता है कि ये कितने नीचे तक जाएगी, तो यहाँ पे इसको कंटिन्यूअस कर देंगे। उसके बाद जो मेन टाई बीम है आपकी वो दिया गया है अस्सी इंटू सिक्स इंटू सिक्स, लेकिन उससे पहले जो हम लोगों की बियरिंग है ये दो सौ एम एम दिया है। बियरिंग का मतलब दीवार पे कितनी वो चढ़ी हुई है, तो दो सौ एम एम चढ़ी है तो दो सौ एम एम का मतलब चार सौ का आधा, चार सौ हमारा चौदह एम एम आया था तो इसका आधा कितना हो जाएगा, सात एम एम। तो ये हम लोग क्या कर लेंगे, सात एम एम इसको दीवार पे चढ़ा देंगे, जो हमारी truss होगी इसको इस प्रकार से। उसके बाद जो मेन टाई बीम है इसका ये पहला वाला, जब सामने से truss को देखेंगे तो ये पहली वाली डायमेंशन अस्सी हमको दिखाई देगी। तो इस अस्सी ये थिकनेस हम लोग मान लेंगे इसकी, जो सामने से मोटाई दिखाई देगी मुख्य तान धरन की मेन टाई बीम की, वो अस्सी दिखाई देगी। तो अस्सी को स्केल पर चेंज कर लेंगे, अस्सी डिवाइड कर लेंगे, थर्टी का स्केल है तो थर्टी से, तो ये आपका आ गया दो दशमलव छः एम एम। दो दशमलव छः एम एम आपको दिखाई दे रहा है, ये आ गया। लेकिन दो दशमलव छः एम एम को हम लोग क्या कर लेंगे, तीन एम एम के बराबर मान लेंगे। और ये तीन एम एम के बराबर मान के इसको हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे। तो आइए लगभग तीन एम एम के बराबर इसको मान के हम लोग खींच लेते हैं इस प्रकार से। इस प्रकार से हम लोग क्या कर लेंगे, इसको खींच लेंगे। ये इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद यहां पर जो ये 25 था, यहां पर हम लोग क्या कर लेंगे, एक सैग बीम बनाते हैं, एक सैग टाई बीम बनाते हैं। तो जो हमारा राइज है, राइज तीन मीटर आया है, इसको पॉइंट कर लेंगे यहां पर। तो राइज हमारा कितना है, राइज आपका तीन मीटर है, यानी कि 300 सेंटीमीटर हो जाएगा। इसको डिवाइड कर लेंगे 30 के स्केल पर, तो ये आपका 10 सेंटीमीटर आ गया। तो यहां से क्या कर लेंगे हम लोग, 10 सेंटीमीटर ऊपर पॉइंट कर लेंगे। क्या कर लेंगे, 10 सेंटीमीटर ऊपर एक इस तरीके से पॉइंट बना लेंगे। और फिर यहां से 5 एम एम ऊपर एक और पॉइंट हम लोग क्या कर लेंगे, बना लेंगे इस प्रकार से। इसके 5 एम एम ऊपर क्या कर लेंगे, एक और हम लोग बना लेंगे। अब क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे एक सैग टाई होती है जिसको हम लोग लगाएंगे। क्या करेंगे, सैग टाई को लगाएंगे बिल्कुल यहाँ से, ये मिड पॉइंट से ये हमारा यहाँ पे पॉइंट बना लेंगे। और यहाँ पे ये आपको दिख रहा है मैंने पॉइंट बनाया है। तो जो सैग टाई होगी वो हम लोग स्ट्रट के बराबर ही लेंगे। तो स्ट्रट जो है हमारा 50 सामने से देखेंगे तो ये 50 वाली डायमेंशन हमको दिखाई देगी। तो 50 को स्केल पर जब चेंज करेंगे तो 50 को स्केल पर चेंज करने के लिए 30 से डिवाइड करेंगे, 1.6 आ रहा है लगभग। हम लोग क्या कर लेंगे इसको, लगभग 2 एम एम मान लेंगे। तो 2 एम एम का मतलब क्या हो गया, एक एम एम लेफ्ट और एक एम एम राइट। मिड पॉइंट से एक एम एम लेफ्ट और एक एम एम राइट हम क्या कर लेंगे, ये सैग को खींच लेंगे। ये इस प्रकार से खींच लेंगे इसको, एक एम एम राइट और एक एम एम लेफ्ट। ये इस प्रकार से इसको हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे। अब क्या करेंगे, ये जो हमारी वाल है इसको ऊपर ले जाके और इसमें मिला देंगे। ये ये हमने मिला दिया। उसके बाद क्या करेंगे, ये इस पॉइंट को, इस पॉइंट को जो सबसे ऊपर वाला हमने पॉइंट खींचा था इसको वाल से लाके मिला लेंगे। तो आइए इसको मिला लेते हैं। ये इस तरीके से इसको क्या कर लेंगे, मिला लेंगे। ये इस प्रकार से।
उसके बाद क्या करेंगे, जो पाँच एम एम नीचे वाला था इसको भी हम लोग लाके इसी पे ठीक मिला लेंगे। तो ये जो हमारा पाँच एम एम नीचे वाला पॉइंट था, ये पाँच एम एम नीचे वाला, इसको भी क्या करेंगे, इसको इस प्रकार से लाएंगे और जहां मिलेगा वहीं पे क्या कर लेंगे, इसको मिला लेंगे। तो ये इस प्रकार से जहां मिल रहा है यहाँ पे हमने इसको क्या कर दिया, ये इस तरीके से मिला दिया। हमने क्या किया, जो पाँच एम एम ऊपर वाला पॉइंट था उसको वाल के बिल्कुल किनारे से मिला दिया। उसके बाद पाँच एम एम नीचे वाले पॉइंट को जहां पे मिल रहा है इसी के पैरेलल ले जाके हमने मिला दिया। यहाँ तक आपको कोई समस्या नहीं होगी। उसके बाद क्या करेंगे, जो मेन राफ्टर है आपका, जो प्रिंसिपल राफ्टर है, ये 75 दिया है। इसकी थिकनेस कितनी दी है, 75, जो सामने से हमें दिखाई देगी। 75 हमें सामने से दिखाई देगी। ये और ये दो डायमेंशन हमें दिखाई सामने से नहीं देंगी। तो हमें 75 को क्या करना है, स्केल पर चेंज करके बनाना है। तो 75 डिवाइड कर देंगे 30 के स्केल से, यानी कि 30 से, तो ये आपका आ गया 2.5, ढाई कितना आ गया 2.5। तो ये 2.5 हम लोग क्या कर लेंगे, एम एम इसको खींच लेंगे। ये 2.5 एम एम क्या कर लेंगे, इसको खींच लेंगे। इसकी जो मोटाई है ये इस तरीके से, ये आपको दिख रहा है, मैं खींच रहा हूं, ये इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पे ऊपर जो हमारा कॉमन राफ्टर होता है उसको भी खींच लेंगे, तो वो भी लगभग इतने के बराबर ही होगा। मैंने बताया कि प्रिंसिपल राफ्टर और कॉमन राफ्टर दोनों को लगभग सेम ही लेंगे, तो उसकी भी थिकनेस ढाई एम एम हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे इस प्रकार से ये। उसके बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर एसी सीट, धूप, वर्षा, धूल इत्यादि से बचने के लिए इसके ऊपर एस्बेस्टॉस सीमेंट की चादर हम लोग लगा देते हैं। आप लोग देखे हैं छप्पर के ऊपर जो भी हमारे truss होते हैं उसके ऊपर वो चादर लगी होती है, तो उसको हम लोग लगा देंगे। एक एम एम उसकी थिकनेस मान लेंगे और एक एम एम थिकनेस मान के उसको भी हम लोग क्या कर देंगे, लगा देंगे। तो लगभग एक एम एम उसकी मोटाई मान के और उसको हम लोग क्या कर देंगे, उसके ऊपर ही लगा देंगे, ये इस प्रकार से। ये हमने लगा दिया। यहां तक आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हुई होगी। अब क्या करेंगे, अब यहां पर ये आपको दिखाई दे रहा है, ये हमने पहले ही बना लिया था, जो हमारी आ, इसको सैग टाई के नाम से जानते हैं। ये बिल्कुल बीचों बीच होता है, इसको सैग टाई के नाम से हम लोग जानते हैं। इसको हमने क्या किया है, बना लिया है। तो अब क्या करेंगे, इसमें यहाँ से इसको यहीं पर मिला देंगे ये, और यहाँ पर इसको जो हमारी स्ट्रट है उसको लगाना है। तो स्ट्रट लगाने के लिए क्या करेंगे, इसको दो भागों में, सॉरी तीन भागों में डिवाइड करेंगे। यहाँ से यहाँ तक पूरे इसको क्या करेंगे, तीन भागों में डिवाइड करेंगे। तो तीन भागों में डिवाइड करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है इसको तीन से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस आई थी पचास का आधा पच्चीस आई थी, तो ये पच्चीस सेंटीमीटर आई थी। पच्चीस सेंटीमीटर को डिवाइड कर देंगे तीन से, तो ये आपका कितना आ गया, आठ दशमलव तीन सेंटीमीटर आ गया। तो क्या कर लेंगे हम लोग, यहाँ से आठ दशमलव तीन सेंटीमीटर पे पॉइंट कर लेंगे। तो ये आठ दशमलव तीन पे एक पॉइंट हमने कर लिया, ये यहाँ पर फिर एक आठ दशमलव तीन पे एक दूसरा पॉइंट हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ पे कर लेंगे इस तरीके से। और यहीं पे हमारे क्या होते हैं, स्ट्रट बनते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रट लगाएंगे। स्ट्रट हमारा पचास का दिया है, हमने अभी लगाया था स्ट्रट। जो स्ट्रट होगा हमारा वो क्या करेंगे, उसको यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे। इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेंगे। ये जो हमारा यहाँ पे स्ट्रट हम लोग लगाएंगे तो यहीं पे क्या कर देते हैं, इस प्रकार से स्ट्रट लगा देते हैं। हमने इसको तीन हिस्सों में सबसे पहले बांट लिया और यहीं पे स्ट्रट इस प्रकार से लगाएंगे, बिल्कुल इसी कोने से ये। तो स्ट्रट हमारा जो होगा वो कितने का होगा, ये यहाँ स्ट्रट को लाके मिला देंगे और इसकी जो थिकनेस होगी वो पचास दिखाई देगी, पचास होगी। तो पचास को अभी हमने स्केल किया, स्केल पे चेंज किया था तो कितना आया था, पचास डिवाइड कर देंगे, थर्टी का स्केल है, थर्टी से वन पॉइंट सिक्स आया था, हमने दो एम एम के बराबर लिया था। तो ये इसको हम लोग क्या कर लेंगे, दो एम एम के बराबर इसकी थिकनेस मान लेंगे। तो ये दो एम एम के बराबर इसकी थिकनेस मान के और इसको क्या कर देंगे, खींच देंगे। तो आइए खींच लेते हैं इसको, ये इस प्रकार से। ये जो हमारा स्ट्रट है इसको खींच लेंगे। उसके बाद आपको याद होगा हमने बताया था इसमें जो स्ट्रट लगता है वो बिल्कुल इसके नाइन्टी डिग्री पे होता है। ये जो हमारा प्रिंसिपल राफ्टर होता है, हमने बताया था कि ये हमारा प्रिंसिपल राफ्टर होता है, इसके ऊपर वाला कॉमन राफ्टर होता है। ये सब चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। जो पहले वाले स्टील roof truss है उसकी वीडियो अगर आप देखे होंगे तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको। वहाँ से आप सारी चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं और यहाँ बड़ी आसानी से आपको drawing समझ में आएगी। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, नाइन्टी डिग्री पे ये ऑटोमेटिक जब इसको पैरेलल हम लोग करते हैं तो ये क्या हो जाता है, नाइन्टी डिग्री पे हो जाता है। तो यहाँ से क्या कर लेंगे, इसमें इस प्रकार से इसको खींच लेंगे।
क्या करेंगे इस प्रकार से, इसकी भी जो मोटाई होगी वो भी दो एम एम के बराबर होगी, ये वाला स्ट्रट, और इसको हम लोग क्या कर लेंगे, इस प्रकार से खींच लेंगे, इसको इसमें मिला देंगे इस प्रकार से। यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। फिर क्या करेंगे, फिर इसको यहाँ से लाके और इसमें मिला देंगे। क्या करेंगे, यहाँ से लाके इसमें मिला देंगे। तो आइए इसको मिला देते हैं। यहाँ से फिर जो हमारा दूसरा वाला स्ट्रट होगा उसको लाके क्या कर देंगे, इसमें मिला देंगे, ये इस प्रकार से। और इसकी भी थिकनेस कितनी होगी, लगभग दो एम एम के बराबर होगी, ये इस प्रकार से। इसको भी हम लोग क्या कर लेंगे, मिला देंगे इस तरीके से, और यहाँ पे इसको इस प्रकार से काट देंगे। उसके बाद फिर क्या करेंगे, फिर यहाँ पे इसके 90 डिग्री पे ये दूसरा वाला इसमें जो स्ट्रट होता है ये लगा होता है, ये जो दूसरा वाला इसमें स्ट्रट होता है ये इस प्रकार से लगा होता है। इसको भी हम लोग क्या कर देंगे, लगा देंगे। ये भी लगभग दो एम एम का होगा, तो दो एम एम पे पॉइंट करके क्या कर देंगे, इसको खींच देंगे, ये इस तरीके से। ये इसमें आपको किसी प्रकार की अभी तक कोई समस्या नहीं हुई होगी। अब क्या करेंगे, अब इसका जो मिड पॉइंट होता है, जैसे हमने इतने पे लिया था, इसका जो मिड पॉइंट है इसमें भी क्या कर देंगे, एक इसमें हम लोग स्ट्रट लगा देंगे। तो ठीक इसको बीचों बीच ये जो जितना है इसके मिडिल में, तो यहाँ से यहाँ तक लेके ये कितना है हमारा ग्यारह है, तो इसके बिल्कुल मिड पॉइंट में ये जो दोनों हैं यहाँ से लेके यहाँ तक इसके बिल्कुल मिडिल में हम लोग क्या कर देंगे, एक और स्ट्रट लगा देंगे। तो आइए लगा देते हैं इसके ठीक बीचों बीच, ये यहाँ कहीं, यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, स्ट्रट एक और लगा देंगे। तो बिल्कुल 90 डिग्री पे आपको पता है कि ये क्या होता है, बिल्कुल 90 डिग्री पे होता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, इसको लगा देंगे इस तरीके से ये। उसके बाद इसकी भी थिकनेस दो एम एम होगी, तो दो एम एम के बराबर इसको क्या कर लेंगे, खींच लेंगे, ये इस प्रकार से। और उसके बाद इसमें एक लेटरल टाई लगा देते हैं। लेटरल टाई जो होती है इनको बांध के आपस में रखती है, तो इसको इन दोनों को आपस में बांध के रखने के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, इसमें एक लेटरल टाई यहाँ से लेके यहाँ तक क्या कर देते हैं, लगा देते हैं। तो आइए उसको भी लगा देते हैं। यहाँ से हम लोग क्या कर देते हैं, एक लेटरल टाई इस प्रकार से इसमें लगा देते हैं। उसकी भी थिकनेस स्ट्रट के थिकनेस के बराबर ही हम लोग लेते हैं, तो इसको हम लोग इस प्रकार से क्या कर देंगे, लगा देंगे, ये इस तरीके से।
ये इस तरीके से हम लोग इसको लगा देते हैं। और इस प्रकार से जो ये हम लोगों का steel roof truss है, इसमें अब क्या करेंगे, इसमें जहां जहां ज्वाइंट्स है वहां वहां गजट प्लेट और रिवेट्स लगा देंगे। और ऊपर इसमें क्या कर देते हैं, यहाँ पे परलिन्स और जो हमारा बोल्ट होता है, वो जो हुक होता है, जे हुक, उसको लगा देते हैं। तो आइए लगा देते हैं। और इसी प्रकार से इस साइड में भी थोड़ा सा हम लोग दिखा देंगे इसको खींच के ये कैसे होता है हमारा। तो आइए इस साइड में इसको भी थोड़ा सा खींच देते हैं। ये यहाँ से ठीक उतने ही पे, जितने एंगल पे इसको खींचे थे उतने ही एंगल पे क्या कर लेंगे, यहाँ पे इस साइड में ये हमारा होता है। ये आपको दिख रहा है, जितनी मोटाई इसकी होगी उतनी ही मोटाई हम लोग क्या कर देते हैं, ये ये जो प्रिंसिपल राफ्टर होगा इसकी खींच देंगे हम लोग। उसके बाद इसके ऊपर जो हमारी एसी सीट होती है उसको खींच देंगे। इसके ऊपर हमारी क्या होती है, एसी सीट जो वन एम एम की होती है, उसको भी हम लोग क्या कर देते हैं, इस प्रकार से खींच देते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो प्रिंसिपल राफ्टर है ये हमारा कॉमन राफ्टर हो गया। यहाँ पे ये हम लोग प्रिंसिपल राफ्टर को खींच देते हैं, ये इस प्रकार से, ये इसको इस प्रकार से दिखा देते हैं हम लोग कि हमारा क्या होता है, प्रिंसिपल राफ्टर होता है। फिर उसमें दिखा देते हैं ये जैसे इस प्रकार से ये हमारी स्ट्रट होता है, वैसे इसमें भी एक स्ट्रट हम लोग दिखा देते हैं। ये नहीं भी दिखाएंगे तो चलेगा, लेकिन हम लोग क्या कर देते हैं, इसको दिखा देते हैं कि ये हमारा लगा होता है, ये इस प्रकार से। ये इस प्रकार से इसको हम लोग दिखा देते हैं। इसके बाद क्या करते हैं, इसके ऊपर रीज लगा देते हैं। ये रीज कवर होता है, इसका काम क्या होता है, अगर बारिश का पानी आता है जो, तो इसमें ये इसकी थ्रू अंदर प्रवेश न कर जाए, इस ज्वाइंट के थ्रू। इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं कि रीज कवर लगा देते हैं। तो उस रीज कवर को हम लोग लगा देंगे, गोल होता है, आप लोग देखे होंगे उसको, तो उसको हम लोग प्रोवाइड कर देते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार से। इस प्रकार से हम लोग इसको क्या कर देते हैं, प्रोवाइड कर देते हैं।
ये जो हमारा रिज कवर होता है इसको, और इसको क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से बना लेंगे थोड़ा आगे तक। स्टूडेंट्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें जितना अधिक से अधिक हो सके, तथा बेल आइकन को प्रेस कर दे जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। और वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो बिल्कुल आपको आसानी से समझ में आएगी। ये इस प्रकार से हम लोग इसमें रिज कवर लगा देते हैं। अब क्या करते हैं, अब जहां जहां ये ज्वाइंट्स है वहां वहां हम लोग गजट प्लेट्स लगा देते हैं। तो आइए लगा देते हैं। और उससे पहले हम लोग क्या कर देते हैं, उससे पहले ये जो हमारी मेन टाई है, स्ट्रट्स हैं जितने भी स्ट्रट्स और प्रिंसिपल राफ्टर, कॉमन राफ्टर, इसमें बीचों बीच एक लाइन खींच देते हैं। तो आइए खींच देते हैं। तो इस प्रकार से हमने खींच लिया। अब क्या करेंगे, अब इसमें हम लोग गजट प्लेट प्रोवाइड कर देते हैं सभी में। तो आइए गजट प्लेट कैसे प्रोवाइड करते हैं, ये जो हमने बीचों बीच जो लाइन खींची थी यहीं पे क्या कर देते हैं, तीन एम एम इसके मिड पॉइंट से यहाँ से तीन एम एम राइट और तीन एम एम लेफ्ट। देखिए यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से तीन एम एम लेफ्ट और तीन एम एम राइट जाते हैं। तो ये यहाँ से हम तीन एम एम क्या करेंगे, मिड पॉइंट से इस साइड में जाएंगे और इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, खींच लेते हैं। और फिर यहाँ से तीन एम एम राइट जाते हैं हम लोग, यहाँ से तीन एम एम क्या कर देते हैं, राइट जाते हैं और इसको हम लोग खींच लेते हैं इस प्रकार से, इस तरीके से। और फिर इसको इसी के सामने लाके क्या कर देते हैं, मिला देते हैं इस प्रकार से। ये हमारा क्या होता है, गजट प्लेट होती है। हमने क्या किया, यहाँ से तीन एम एम इस साइड में और फिर यहाँ से तीन एम एम इस साइड में और ऊपर से इसको मिला दिया, बिल्कुल पैरेलल रख के एमडी को बिल्कुल हमने क्या किया, पैरेलल रखा ये इस प्रकार से, और इसको हमने क्या कर दिया, मिला दिया और इसको भी मिला दिया। ये हमारा क्या है, गजट प्लेट है। और इसमें क्या कर देते हैं, तीन रिवेट्स लगा देते हैं यहाँ पर, एक दो तीन, इस प्रकार से। ठीक वैसे ही क्या कर देते हैं, इनमें भी एक दो तीन रिवेट्स, इनमें भी एक दो तीन रिवेट्स इस प्रकार से लगा देते हैं। तो ऐसे ही सभी में कर लेंगे हम लोग। तो आइए सब में गजट प्लेट और रिवेट्स प्रोवाइड कर देते हैं।
तो ये हमने क्या किया, सभी ज्वाइंट्स पे गजट प्लेट और रिवेट्स लगा लिया। अब क्या करेंगे, अब जहां जहां ये स्ट्रट लगे हैं वहां वहां हम लोग क्या कर लेंगे, जे हुक प्रोवाइड कर देंगे और वहीं पे परलिन प्रोवाइड कर लेंगे। तो आइए प्रोवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, सबसे पहले एक परलिन हम लोग यहाँ प्रोवाइड कर लेंगे और एक जे हुक यहाँ पर। ये एक एम एम का होगा तो एक एम एम इसकी थिकनेस होगी। ये आपका एक एम एम यहाँ से लेकर यहाँ तक एक एम एम इसकी मोटाई हमने लिया है। उसके बाद फिर बीच वाला ये जो प्रिंसिपल राफ्टर है इसको छोड़ देंगे और उसके बाद फिर ये जो सीट है एसी सीट, इसमें हम लोग इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। उसके बाद तीन एम एम राइट और तीन एम एम लेफ्ट हम, लेफ्ट हम लोग क्या कर लेंगे, पॉइंट कर लेंगे। ये तीन एम एम राइट और तीन एम एम लेफ्ट, ये इस प्रकार से हमने पॉइंट कर लिया। और एक एम एम इसको ऊपर लेके जाएंगे इस तरीके से। एक एम एम हम लोग क्या कर लेते हैं, ऊपर लेके इस प्रकार से जाते हैं और इसको इस प्रकार से खींच लेते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, फिर इसके ऊपर एक एम एम और ऊपर तक इसको क्या कर लेते हैं, इस प्रकार से बना लेते हैं। ये हमारा क्या होता है, ये हमारा इस प्रकार से जे हुक होता है। आपको समझ में आ गया होगा। हमने क्या किया, एक एम एम इसकी मोटाई लिया और उसके बाद बीच वाला जो कॉमन राफ्टर है इसको छोड़ दिया और उसके बाद एसी सीट में फिर एक एम एम और उसके बाद तीन एम एम यहाँ से राइट और तीन एम एम यहाँ से लेफ्ट साइड में हमने इसको लिया और इसको क्या कर लिया, खींच लिया। फिर उसके ऊपर एक एम एम मोटाई में ऊपर जाके और इसको हमने इस तरीके से बना लिया। यही हमारा क्या होता है, जे हुक होता है। उसके बाद इसमें क्या कर लेते हैं, इस प्रकार से इस प्रकार से परलिन लगा लेते हैं। ये आइए मैं ये एक यहाँ पे भी बना के आपको दिखा देता हूँ। हमने क्या किया, यहाँ पे इस तरीके से इसको बना लिया, ये आपको दिखाई दे रहा है ये। फिर यहाँ से तीन एम एम राइट और तीन एम एम लेफ्ट, तीन एम एम लेफ्ट ये और तीन एम एम राइट, इस प्रकार से इसको खींच लिया। फिर इसके ऊपर इस तरीके से हमने इसको क्या कर लिया, खींच लिया और इसको ये बना दिया। यही हमारा क्या होता है, जे हुक होता है। और इसमें हम लोग इस तरीके से परलिन लगा लेते हैं, इस तरीके से।
ये आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारी परलिन होती है, इसको लगा लेते हैं। तो इसी प्रकार से जहां जहां ये ज्वाइंट्स हैं वहां वहां हम लोग क्या कर लेंगे, या ये यहाँ से यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक परलिन और जे हुक लगा देते हैं। तो आइए लगा लेते हैं। तो ये इस प्रकार से हमने क्या किया, जहां जहां ज्वाइंट्स थे वहां वहां हमने क्या कर लिया, ये गजट प्लेट, रिवेट्स और जे हुक प्रोवाइड कर लिया, साथ में परलिन्स हमने प्रोवाइड कर लिया। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर ये यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ एक एम एम का इसमें हमारा क्या होता है, स्लाइडिंग प्लेट कहा जाता है, ये होता है जिसपे ये truss जो होती है साइड कर स्लाइड करती है। ये एक एम एम का ये स्लाइडिंग प्लेट होता है, इसको हम लोग बना लेते हैं ये। उसके ऊपर, उसके नीचे एक एम एम का ये गजट प्लेट होता ये एक एम एम का ये बियरिंग प्लेट होता है, इसको लगा लेते हैं। उसके नीचे ये पाँच एम एम में हम लोग क्या कर लेते हैं, रैग बोल्ट लगा लेते हैं। यहाँ पे क्या कर देते हैं, रैग बोल्ट। और उसके नीचे हम लोग दो सौ एम एम का, कितने का, दो सौ एम एम का स्केल पर चेंज करेंगे तो लगभग छह एम एम आएगा। इसका ये सीमेंट कंक्रीट ब्लॉक बना लेते हैं, ये इस प्रकार से। इसमें हमारा क्या होता है, ये इस प्रकार से, ये यू आकार का इस प्रकार से हमारा क्या होता है, रैग बोल्ट होता है। और इसके नीचे ये हमारा सीमेंट कंक्रीट होता है। ये क्या होता है, सीमेंट कंक्रीट ब्लॉक होता है दो सौ एम एम का, जिसको स्केल पर चेंज करेंगे तो ये छह एम एम के बराबर आएगा। और ये इस प्रकार से जो हम लोगों की fink roof truss है, जो कंपाउंड fink roof truss है, ये पूरी क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। तो अब आइए इसकी डायमेंशनिंग और हैचिंग जो भी करना है वो कर लेते हैं।
तो इस प्रकार से हमने जितने भी डायमेंशन है उसको शो कर लिया। अब यहाँ पे एक काम और करते हैं, यहाँ पे हम लोग जो इस पे से पानी गिरता है, इस पानी को कलेक्शन के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे एक बना देते हैं इस प्रकार से एंगल सेक्शन लगा के। तो एक, एक सेंटीमीटर का ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से एक सेंटीमीटर का ये हम लोग क्या कर देते हैं, दोनों साइड से छोड़ के, यहाँ भी एक साइड सेंटीमीटर इस साइड से छोड़ के, और ये लगभग इसकी थिकनेस एक एम एम हम लोग मान लेते हैं और इसको इस प्रकार से बना देते हैं। और इसी में पानी के कलेक्शन के लिए इस प्रकार से ये कुछ इस प्रकार से हम लोग क्या कर देते हैं, बना देते हैं।
ये इस तरीके से। इसी में जो इस पे से पानी गिरता है, ये इस तरीके से इसमें क्या हो जाता है, कलेक्ट हो जाता है आपका। और ये जो हमारी पूरी drawing है ये कंप्लीट हो गई। तो आइए मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ इस पूरी drawing को। सबसे पहले हमने क्या किया, स्पैन का आधा खींच लिया, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने सात दशमलव पाँच मीटर स्पैन का आधा, स्पैन बाई टू मैंने लिख भी दिया है, यहाँ पे स्पैन बाई टू हमने लिख भी दिया है। स्पैन का आधा यानी कि पंद्रह मीटर का आधा साढ़े सात मीटर खींच लिया है, स्केल पर चेंज किया हमने पच्चीस आया है। उसके बाद वाल को हमने खींच लिया चार सौ एम एम की वाल। उसके बाद वाल में जो बियरिंग है दो सौ एम एम, इसको हमने खींच लिया था, ये दो सौ एम एम आपकी बियरिंग दे रखी है। उसके बाद हमने क्या किया, इसमें यहाँ से ऊपर गए कितना, जो तीन मीटर हमारा राइज आया है वो ऊपर गए पॉइंट किया और उस पॉइंट से पाँच एम एम ऊपर एक और पॉइंट हमने किया और उसके बाद उस पॉइंट को हमने ये वाल के कॉर्नर से लाके क्या कर दिया, मिला दिया। उसके बाद यहाँ पे कॉमन राफ्टर की मोटाई खींच लिया लगभग दो एम एम के बराबर और यहाँ पे उसके नीचे जो हमने ये प्रिंसिपल राफ्टर है इसकी भी मोटाई खींच लिया कितनी, लगभग दो एम एम के बराबर। उसके बाद हमने क्या किया, ये जो हमारी मेन टाई बीम है, ये जो हमारी मेन टाई बीम है इसकी भी मोटाई हमने लगभग कितना खींच लिया, अस्सी आया था स्केल पर दो दशमलव छः, तो इसको तीन एम एम के बराबर हमने क्या कर लिया था, खींच लिया था। उसके बाद इसमें हमने क्या किया, ये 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 और ये, ये सब क्या है, स्ट्रट है। ये स्ट्रट एक दो तीन चार स्ट्रट हमने लगा लिया था। ये भी आपका स्ट्रट ही है, मैंने इसको दिखाया नहीं, ये भी आपका क्या है, स्ट्रट ही है। पचास इंटू पचास इंटू सिक्स का, पचास को स्केल पर चेंज किया तो वन पॉइंट समथिंग आया, तो उसको हमने दो एम एम के बराबर मान लिया था। उसमें हमने क्या किया, दो स्ट्रट को एक साथ टाई करने के लिए, बांधने के लिए लेटरल टाई एक लगा दिया, वो भी पचास इंटू पचास इंटू सिक्स का लगाया। उसके बाद हमने क्या किया, सभी ज्वाइंट्स पे गजेट प्लेट और रिवेट लगा दिया। तो हमने बताया था तीन एम एम राइट, तीन एम एम लेफ्ट छोड़ के, और हम, हमने गजेट प्लेट लगा दिया था। उसमें कहीं तीन रिवेट्स, तो कहीं यहाँ पे चार रिवेट्स हमने लगाया है, यहाँ भी हमने तीन रिवेट्स लगाया है, हर जगह तीन रिवेट्स। बस यहाँ पे जो वाल होगी, जहाँ पे ज्वाइंट होगी ये truss वाल से, वहां पे हमने क्या किया है, चार रिवेट्स का प्रयोग किया है। उसके बाद हमने क्या किया, जहां जहां ज्वाइंट्स है और एक बराबर डिस्टेंस पे हमने क्या किया है, इसमें जे हुक और परलिन्स लगा दिया है। यहाँ पे जहां जहां ये ज्वाइंट्स है वहां वहां लगभग हमने क्या कर दिया है, परलिन और जे हुक हमने क्या कर दिया है, प्रोवाइड कर दिया है। और इस प्रकार से जो हम लोगों की पूरी drawing है ये कंप्लीट होती है। यहाँ पे इसमें हमने क्या किया है, रीस कवर लगा दिया है, जिससे जो बारिश का पानी हो इस संरचना के अंदर ना जाए, स्ट्रक्चर के अंदर ना जाए और वो पानी बाहर निकल जाए। और यहाँ पे हमने क्या किया है, ये इसकी इस प्रकार से हैचिंग कर देंगे, एक सेंटीमीटर नीचे और एक सेंटीमीटर इस साइड में ये हमने एक एंगल सेक्शन बनाया और उसी पे हमने इस प्रकार से स्टोरेज, वाटर स्टोरेज के लिए स्ट्रक्चर बना दिया जिसमें ये पानी आके बारिश का कलेक्ट हो जाता है। और इस प्रकार से जो हम लोगों की drawing है ये कंप्लीट हुई किसकी, कंपाउंड fink truss की। स्टूडेंट्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें जितने से अधिक से अधिक फ्रेंड हैं आपके उनके यहाँ, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और थैंक यू।